नमस्कार, z news digital media से मैं Pankaj Kumar daily news analysis में आप सभी का स्वागत है। तो आइए चर्चा करते हैं आज तारीख 12 दिसंबर 2019 के दैनिक अखबारों के मुख्य खबरें एवं संपादकीय पेज के सारांश। उच्च सदन में लंबी बहस के बाद लगी मुहर, विधेयक के पक्ष में 125 और विरोध में 105 सदस्यों ने किया मतदान। राज्यसभा की अग्नि परीक्षा में भी पास नागरिकता विधेयक, जिसमें मोदी ने कहा पाकिस्तान की भाषा बोल रहा विपक्ष। मोदी ने कहा मुस्लिम विरोधी नहीं है सरकार, मुस्लिमों के लिए रास्ता बंद नहीं। असम त्रिपुरा में जमकर हिंसा व आगजनी, हाफिज के खिलाफ पाकिस्तान में आरोप तय, पूरे देश में लागू हो समान पाठ्यक्रम, योगी आदित्यनाथ ने कहा। पक्ष में 125। नानावती आयोग की रिपोर्ट, मोदी को गुजरात में क्लीन चिट। वहीं गुवाहाटी में बुधवार को नागरिकता बिल का विरोध कर रहे छात्र। एडेड स्कूलों में 4000 शिक्षकों की भर्ती जल्द। ayodhaya मामले में अर्जियों पर आज होगा विचार। हाफिज सईद की हुई थी गिरफ्तारी, विमान सुरक्षा खतरे में डालने पर लगेगा एक करोड़ जुर्माना। माता पिता का ध्यान नहीं रखा तो होगी जेल। नागरिकता विधेयक पर मनमोहन के बयानों का हवाला देकर कांग्रेस को घेरा भाजपा ने एवं दिग्गज नेताओं को उतारकर विपक्षी दलों को दिया जवाब। विमान सुरक्षा खतरे में डालने पर कश्मीर में तैनात सुरक्षा बल पूर्वोत्तर भेजे गए। जीएसटी बकाया भुगतान पर दबाव बना रहे राज्य। दिवालिया कानून में संशोधन को कैबिनेट की मंजूरी। इकोनॉमी को गति देने का प्रयास कर रही सरकार, रक्षा मंत्री पीयूष गोयल ने कहा। रिलायंस को मोहलत देगी मध्य प्रदेश सरकार। पहले टेस्ट मैच में लड़खड़ाई श्रीलंकाई टीम, पाक ने मेहमान टीम के 202 रन पर गिराए पांच विकेट, करुणारत्ने ने बनाए निन्यानवे रन। माननीयों ने मांगे लुटियन जोन से अलग लेन, दिल्ली एनसीआर में ट्रैफिक जाम का मामला। अभिजीत और उनकी पत्नी ने लिया नोबल। ब्रिटेन में आम चुनाव को मतदान आज। एशिया प्रशांत क्षेत्र में 50 करोड़ से ज्यादा लोग भूखमरी के शिकार। तो आइए अब बात करते हैं daniik jagran के संपादकीय पेज की। नया इतिहास रचते मोदी शाह नाम से लेख छपा है, जिसके लेखक हैं प्रदीप सिंह जी, जो कि राजनीतिक विश्लेषक एवं स्तंभकार हैं। लेखक कहना चाहते हैं कि नागरिकता विधेयक के जरिए सरकार ने एक बार फिर यह संदेश दिया है कि वह जिन बातों को देश हित में समझती है उन्हें करने के लिए वह राजनीतिक हित अहित की चिंता नहीं करती। दरअसल भाजपा विरोधियों का यह आरोप रहा है कि वह देश का संविधान और इतिहास बदलना चाहते हैं। विरोधी बार बार ऐसे मुद्दे उठाते रहे हैं जिससे लगे कि उनके आरोप में दम है। विपक्ष का सारा ध्यान संविधान और इतिहास की किताबों पर है। उन्हें अब पता चला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री Amit Shah न केवल देश बदल रहे हैं बल्कि नया इतिहास भी रच रहे हैं। आज मोदी सरकार के नाम का विरोध करने वालों को पहले सफाई देनी पड़ती है कि वह राष्ट्रहित के खिलाफ नहीं है। अब तो सांप्रदायिकता शब्द राष्ट्रीय विमर्श से गायब हो गया है। नागरिकता संशोधन विधेयक का विरोध करने वाले पता नहीं क्यों बांग्लादेश और पाकिस्तान से अवैध रूप से आए मुसलमानों के हक के लिए खड़े हैं। पिछले सात दशकों से हिंदू विरोध और धर्मनिरपेक्षता पर्यायवाची शब्द बन गए थे। भाजपा का मानना है कि देश में धर्म के आधार पर हुए बंटवारे का एजेंडा पूरा नहीं हुआ है। यही बात संविधान सभा में सरदार भूपिंदर सिंह मान ने उठाई थी। पाकिस्तान से आने वाले हिंदुओं, सिखों को भारतीय नागरिकता देने के लिए 19 जुलाई 1948 को कट ऑफ डेट तय कर दिया गया। इसके बाद पाकिस्तान में जिन हिंदुओं, सिखों का उत्पीड़न हुआ, उनके लिए भारत के दरवाजे भी बंद कर दिए गए। पीएस देशमुख ने तो यहाँ तक कहा कि हिंदू और सिख जहाँ भी हों, अगर किसी और देश के नागरिक न हो तो उन्हें भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए। फिर देश से बंटवारे के बाद पलायन की समस्या उन्नीस सौ उनचास में शुरू हुई, जब भारत पाकिस्तान के आर्थिक संबंध टूट गए। 10 लाख लोगों ने दोनों देशों की सीमा पार की। इसके बाद 8 अप्रैल 1950 को नेहरू लियाकत समझौता हुआ। तय हुआ कि दोनों देश अपने यहाँ के अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा करेंगे। इतना ही नहीं, यह भी कहा गया कि जो भाग कर आए हैं उन्हें लौटकर अपनी संपत्ति बेचने का भी अधिकार होगा। अपहृत औरतें एवं जबरन कराया गया धर्म परिवर्तन अमान्य होगा। लेकिन कुछ ही महीने बाद पाकिस्तान से 10 लाख हिंदू भागकर भारत आ गए। तब सरदार पटेल ने पाकिस्तान को धमकी दी कि यह एक तरफा नहीं चल सकता, पाकिस्तान को सुधरना होगा इत्यादि। इसके बाद पलायन का सिलसिला रुका, पर 1950 में सरदार का निधन हो गया। अब अगर अतीत से लौटकर वर्तमान में लौटें तो घुसपैठ का मुद्दा हमेशा से भाजपा के एजेंडे में रहा है। 2019 के लोकसभा चुनाव के वक्त Amit Shah हर चुनावी सभा में कहते थे कि एक एक घुसपैठियों को चुनकर निकाला जाए, और फिर चुनकर आने के बाद तीन तलाक, कश्मीर में अनुच्छेद 370 एवं 35 ए पर सरकार के कदम के बाद मोदी सरकार की विश्वसनीयता ऐसी हो गई है कि जो भी वादा करेंगे लोग भरोसा करने के लिए तैयार हो जाएंगे। नागरिकता बिल पर लोकसभा में बहस के दौरान गृह मंत्री ने एक बार फिर कहा कि कैब कोई बहाना नहीं है एनआरसी लाने का, और 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले यह काम पूरा कर लिया जाएगा। यह कहने का हमें जनादेश प्राप्त। पिछले साढ़े पाँच साल में इस प्रकार से नोटबंदी, GST, surgical strike, air strike, IBC, RERA, तीन तलाक, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 एवं 35 ए हटाने और अब नागरिकता संशोधन विधेयक जैसे बहुत से कदम उठाए गए। इससे सही संदेश जनता में गया है। सरकार और भाजपा पर आरोप है कि नागरिकता संशोधन विधेयक और एनआरसी भारत को हिंदू राष्ट्र या धूर दक्षिण पंथ की ओर ले जा रहा है। वास्तविकता इसके उलट। दरअसल देश उन नौ औपनिवेशिक कुलीनों के प्रभाव से मुक्त रहा है जिन्होंने देशवासियों को भारतीय संस्कृति से दूर रखने का षड्यंत्र किया। अब इस वर्ग को अपने अस्तित्व पर खतरा नजर आ रहा है। अभिव्यक्ति कभी कांग्रेस जैसे राजनीतिक दलों, कभी एनजीओ, बुद्धिजीवियों की अपीलों और सुप्रीम कोर्ट में कथित जनहित याचिकाओं के रूप में सामने आती रहती। मामला कश्मीर में बदलाव का हो या नागरिकता संशोधन विधेयक का, Amit Shah के जिक्र के बिना पूरी नहीं हो सकती। Amit Shah से देश के लोगों का पहला परिचय कांग्रेस सरकार ने करवाया, एक झूठे मामले में फंसाकर। उनका दूसरा परिचय 2014 के लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनने पर हुआ। उनका तीसरा परिचय भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में हुआ। उनका चौथा परिचय देश के गृह मंत्री के रूप में हुआ। उन्होंने प्रत्येक अवसर पर लोगों को चौंकाया और उनकी बेबाकी से लोग परिचित भी हो चुके थे। लेकिन लोकसभा में आने के बाद एक सांसद के रूप उनकी क्षमता हैरान करने वाली है। पहले अनुच्छेद 370 और फिर नागरिकता संशोधन विधेयक पर वे जिस स्पष्टता, आत्मविश्वास, दृढ़ता और तथ्यों के आधार पर बोले, वैसा कोई गृह मंत्री नहीं बोला था।
और यह याद करना भी कठिन है। उद्योगपति राहुल बजाज के एक कार्यक्रम में Amit Shah से पूछा गया था कि लोग उनसे डरते क्यों हैं, तो वास्तविकता यह है कि सच और खरी बात कहने वालों से लोग अक्सर डरते ही हैं। अंत में लेखक यह कहना चाहते हैं कि सरकार के कुछ महत्वपूर्ण फैसले में बहुसंख्यक समाज की भावनाओं की उपेक्षा करके धर्मनिरपेक्ष समाज की स्थापना नहीं हो सकती। तो आइए अब बात करते हैं hindustan के संपादकीय पेज की। भाजपा के राजनीतिक विमर्श की परीक्षा नाम से लेख छपा है, जिसके लेखक हैं बद्री नारायण, जो कि जीबी पंत सामाजिक शिक्षण संस्थान के निदेशक हैं। लेखक कहना चाहते हैं कि झारखंड विधानसभा चुनाव न केवल इस राज्य के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि इस समय देश में जो राजनीतिक स्थितियां हैं उनकी वजह से यह चुनाव पूरे देश के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया है। झारखंड विधानसभा चुनाव दो महत्वपूर्ण सामाजिक राजनीतिक घटनाओं के कुछ ही समय बाद हो रहा है। ये दो सामाजिक राजनीतिक घटनाएं हैं राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद पर सर्वोच्च न्यायालय का फैसला और महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने की कोशिश का नाकाम होना। साथ ही शरद पवार की राजनीतिक छाया तले महाराष्ट्र में विपक्ष का सफल और ताकतवर होना भी एक अहम कदम है। तो अब इन दोनों बड़ी घटनाओं से जनमानस पर जो असर हुआ है, झारखंड का चुनाव उसकी परख करेगा। यह पता चलेगा कि लोगों के मन में भाजपा के प्रति क्या भाव है। ये दोनों घटनाएं चुनाव में कहीं ना कहीं अंतर्विरोधी प्रभाव भी पैदा कर सकती, तो दूसरी भाजपा के लिए नकारात्मक प्रभाव भी पैदा कर सकती। झारखंड मूलतः आदिवासी, प्रवासी और सदान गैर आदिवासी स्थानीय निवासियों की आबादी वाला राज्य है। सदान में मूलतः पिछड़ी जातियों की आबादी चुनावी रूप से काफी महत्वपूर्ण मानी जाती है। बिहार, छत्तीसगढ़ और देश के अन्य भागों से कोयले और अन्य उद्योगों में काम करने के साथ व्यवसाय व व्यापार करने के लिए बड़ी संख्या के में प्रवासी यहाँ आते हैं। बिहार और उत्तर प्रदेश में एक लोकगीत गाया जाता है कि फेंक देले हरिया बलम गईले झरिया पहुंचले कि ना, झारखंड की वास्तविकता को बखान करता है। झारखंड की खदान या खनिज आधारित अर्थव्यवस्था लंबे समय से रोजगार देती रही है। बाहर से झारखंड आने का यह क्रम अंग्रेजों के जमाने से ही चला आ रहा है। इस चुनाव में भाजपा अपने राष्ट्रीय मुद्दों जैसे राम जन्मभूमि, अनुच्छेद 370, 35 ए की समाप्ति, तीन तलाक वगैरह के साथ मुख्यमंत्री रघुवर दास के कार्यकाल में किए गए विकास कार्यों और डबल इंजन सरकार जैसे मुद्दों को मिलाकर अपनी चुनावी विमर्श विकसित कर रही है। टिकट वितरण में सामाजिक गणित का ध्यान सभी दलों की तरफ भाजपा की भी रणनीति का हिस्सा है। वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल का संयुक्त विपक्ष अशिक्षा, बेरोजगारी, कुपोषण जैसे स्थानीय मुद्दों के आधार पर भाजपा के खिलाफ लड़ रहा है। जल, जंगल और जमीन की सुरक्षा का मुद्दा तो यहाँ हमेशा रहा है। पर्यावरण भी मतदाताओं के एक वर्ग और कुछ राजनीतिक दलों की चिंताओं में शामिल है। मुद्दों के टकराव के बावजूद इस बार के झारखंड चुनाव में आदिवासी जनजातीय मतों का झुकाव चुनावी नतीजे तय करने में बड़ी भूमिका निभाएगा। आदिवासियों में कई तरह की असुरक्षा का भाव दिखाई पड़ता है। उन्हें बाहर से आए सामाजिक समूहों से उभरे नेतृत्व पर विश्वास करने में समय लगता है। दूसरे, इनके बीच सत्ता प्रतिरोध से उभरे पत्थल गढ़ी आंदोलन भी इस चुनाव में आदिवासी मतों की दिशा तय करने में अहम भूमिका निभाते हैं। साथ ही छोटा नागपुर और संथाल परगना रेनेक्सी एक्ट में परिवर्तन की भाजपा सरकार की नाकाम कोशिश ने भी उनके बीच एक असुरक्षा बोध पैदा कर दी। अब देखना यह है कि जनजातीय समूहों के एक भाग के बीच उभरे इस असुरक्षा बोध के तत्वों का क्या राजनीतिक अर्थ निकलता है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और इनके संबंध संगठन भी जमीन पर काफी प्रभावी ढंग से सक्रिय है। आदिवासियों के बीच असुरक्षा बोध के प्रभावों को कम करने की दिशा में इनके प्रयास भी जारी हैं। यह भी ठीक है कि यहाँ आदिवासी मत एक ही तरफ नहीं झुकते। सामुदायिक और धार्मिक आधार पर आदिवासियों के राजनीतिक निर्णय कई बार अलग अलग होते हैं। दूसरा, इनके बीच सत्ता प्रतिरोध से उभरे पत्थलगढ़ी आंदोलन भी इस चुनाव में आदिवासी मतों की दिशा तय करने में भूमिका निभा सकते। साथ ही छोटा नागपुर और संथाल परगना रेनेक्सी एक्ट में परिवर्तन की भाजपा सरकार यहाँ सदान मतों का सबसे प्रभावी महतो समुदाय है और भाजपा झारखंड मुक्ति मोर्चा और भाजसू में विभाजित हो सकता और यह भाजपा झारखंड मुक्ति मोर्चा और भाजसू में विभाजित हो सकता। प्रवासियों का मत विभिन्न स्थानीय और अपने अपने सामाजिक संबंधों से तय हो सकता। झारखंड चुनाव में भाजपा अपने संगठन के अंतर्विरोध से उभरती हुई स्थितियों को अपने पक्ष में करने में लगी है। उसके सामने विपक्ष विभाजित है। बहुकोणीय संघर्ष अनेक क्षेत्रों में दिख रहा है, इसका फायदा भाजपा को ही हो सकता है। पर उनकी सबसे बड़ी मुश्किल अपने सामाजिक आधारों को बचाए रखना है और चुनावी रूप से उन्हें मजबूत करना है। झारखंड के चुनाव हरियाणा और महाराष्ट्र की तरह अगर भाजपा को आशानुकूल परिणाम नहीं देते हैं तो इससे भाजपा का भविष्य खतरे में आ जाएगा और इसके विपरीत भाजपा इस चुनाव में विजय पा लेती है तो यह चुनाव उसके गले की माला बन जाएगी। महाराष्ट्र चुनाव एक तरफ शहरी मध्य वर्ग, नौकरी पेशा वर्ग तक निहित था, तो दूसरी तरफ झारखंड चुनाव आदिवासियों, उपेक्षित जनों की आकांक्षाओं का भी चुनाव होगा। पिछड़े समूहों के कृषक भी इस चुनाव से अपने बेहतर भविष्य की राह देख रहे हैं। बच्चों का कुपोषण यहाँ की एक बड़ी समस्या है। शिक्षा की स्थिति का कोई बहुत बेहतर प्रदर्शन नहीं हो पाया है। यह ठीक है कि ये मुद्दे भी जनता के एक वर्ग के दिमाग में राजनीतिक विकल्प तय करने में कहीं न कहीं होते हैं, पर अनेक किस्म के सामाजिक संबंध, अस्मिता बोध, दलों की संगठन मजबूती, विपक्ष की स्थिति, मतों का विभाजन, ये सब मिलाकर झारखंड चुनाव में जीत हार की दिशा तय करेंगे। तो daily news analysis में बस आज इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।